Panipat के गांव गढ़ी भलौर में करीब सत्रह दिन पहले पैंतीस वर्षीय ड्राइवर संदीप वाल्मीकि की हत्या का मामला अब तूल पकड़ने लगा है। आरोपियों की गिरफ्तारी न होने के चलते परिजनों व गांव के सैकड़ों लोगों ने आज लघु सचिवालय के पार्क में धरना दिया और पुलिस प्रशासन के खिलाफ रोष जताते हुए एस पी डी सी से न्याय की गुहार लगाई। इस मौके पर परिजनों ने कहा कि आरोपी बेखौफ होकर सरेआम घूम रहे हैं और पुलिस प्रशासन हाथ पर हाथ धरे बैठा है। ऐसे में उनकी मांग है कि आरोपियों को जल्द गिरफ्तार किया जाए, वरना रोड जाम करने को मजबूर हो जाएंगे।
चार बच्चे हैं उसके, मैं और पहले उसका बाप है उसका आधे हिस्से में उसका वो लग लखवा लगे होया है। बाप घरों पड़े पड़े रोवान जोगा भी कोनी है, हैं? ये बच्चे भूखे प्यासे रोवे, बीस दिन हो गए पुलिस हमने लारा दे रही है, आज ये गए आज पता लग जाएगा, दो दिन का टाइम दो, दो दिन का दो, आज पंद्रह बीस दिन हो गए, इतना सा भी सुराग हमारे को नहीं दिया है। हम रोंदे बिलक दे आज यहाँ तक आए हैं, हमारे साथ सारा गांव आया, हमारा सरपंच आया है, वो किसान वाला वो विधायक भी आया हमारे साथ हैं। डी सी ने एफ सी ने तड़ा आना पड़ेगा और मारते इंसाफ देना पड़ेगा भाई।
माता जी, आज आपको आश्वासन मिलता है कि हम चार दिन पाँच दिन बाद आपको ये चीज़ हल कर देंगे।
हाँ।
अगर ऐसा उसके बाद भी नहीं होता तो फिर क्या आप लोग कार्रवाई करेंगे?
चंडीगढ़ जाएंगे,
चंडीगढ़ जाएंगे, चंडीगढ़ जाएंगे, उस, उसके वहाँ ऊपर लाएंगे, वहाँ देखेंगे, हम रोड जाम करेंगे हैं। बैठ दे तो चाहता हम भी नहीं, इतना हमने इंसाफ नहीं मिलता, इतने नहीं हम बैठेंगे चाहता, इतना हमने इंसाफ नहीं मिलता, इतने इन बच्चों ने इंसाफ नहीं मिलता। देख सको चार बच्चे हैं उसके छोटे छोटे, इनका कौन सहारा है? वो किसी का क्या बिगाड़ रहा था जो उसकी इतनी बेदर्दी हत्या करी गई है। हमने यूँ जवाब चाहिए कि उसने करके दिया था जो उसकी इतनी बेरहमी हत्या करी गई है।
कोई शक वगैरह किसी पे है आप लोगों?
शक तो हमने है ही नहीं, हमारा सारा गांव हमारे साथ है, हमने शक किसी पे होंदा तो अब तक का तो पकड़ा भी जांदा, हमने शक ही तो नहीं, हमने तो नहीं बेरा। हमारे घर तक तो बस थोड़ी सी दूर तक बीड़ी लेने गया था, हमने नहीं बेरा उसने कौन मिला राम है कौन नहीं मिला। हमने तो सुबेरे उसकी नहीं पता लग गया, वहाँ घेर रखा खेतों में मार के बापोली वालों के है।
देखिए भाई साहब, सोलह तारीख को की रात्रि को ये संदीप सनोप करण सिंह जाति वाल्मीकि गढ़ी बलौर का रहने वाला था। कुछ शरारती तत्वों ने इसको लठ मार के बुरी तरह से इसकी हत्या कर दी गई है। उसके बाद पुलिस प्रशासन की जो कार्रवाई चल रही उससे वाल्मीकि समाज संतुष्ट नहीं है, क्योंकि सत्रह दिन होने को आगे आज तक जो है किसी का कोई सुराग नहीं लगा। बार बार ऐसे चुबा पुलिस के पास जाना, ये जवाब अभी ढूंढ रहे हैं मिल जाएगा, ढूंढ रहे हैं मिल जाएगा, इससे आगे कोई बात नहीं है। ये एक बहुत ही गरीब आदमी है और बहुत बड़े अन्याय इसके साथ हो रहा है। आज ये वाल्मीकि समाज सारा इकट्ठा होकर हम इनके साथ आए हैं, भाई संदीप के हत्यारों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करके कठोर से कठोर सजा दी जाए, इस परिवार को कुछ सुख शांति मिले। भाई कम से कम मारने वाले का हाल जेल में तो पहुंचा, फिर मारने वाला बाहर इनका मर गया तो कैसे आत्मा संतुष्ट होगी इनकी। लेकिन हमारी प्रशासन से एक ही विनती है Panipat एस पी से, एस पी साहब इस समाज के सामने आके इस समाज का पेटा भरिए, किस हिसाब की क्या कार्रवाई चल रही, कहाँ तक बात पहुंची है, कब तक क्या हो जाएगा। देखिए प्रशासन कार्रवाई नहीं करेगा, जरिया तो और भी बहुत है। एम पी साहब से मिलेंगे, एम पी साहब से संतुष्ट नहीं होंगे, धरना प्रदर्शन करेंगे। अब दो बजे तक अगर एस पी साहब नहीं मिलते किन्हीं कारणों से, तो अब सीधे यहाँ से एम पी साहब की कोठी पे जाएंगे, उनसे डिमांड करेंगे, एम पी साहब अब ऐसा क्यों, आने वाले टाइम में क्या इस वाल्मीकि समाज को आपकी जरूरत नहीं है क्या? सरेआम गुंडागर्दी कर रहे हो, मर्डर हो रहे हैं। अगर जो किन्हीं कारणों से देरी हो रही है, इससे कितने बदमाश पनपेंगे? क्यों? क्योंकि संदीप की हत्या कर दी थी, उसमें किसी का कुछ नहीं बिगड़ा, थारा के बिगड़ेगा? तो मुसीबत में तुम्हारे वर्गे भी हैं, रात दिन आना जाना पड़ा है। और जब बदमाश समरेंगे नहीं, जेल में जाओगे नहीं, तो पनपेंगे तो ही मेरे भाई। लेकिन ऐसा एक से लाख तक होने नहीं देंगे। सौ प्रतिशत संदीप के हत्यारों ने अंदर करवा कर सांस लेंगे।
बता दें कि सत्रह दिन पहले मंगलवार की रात करीब आठ बजे गांव गढ़ी भलौर का रहने वाले संदीप वाल्मीकि घर से किसी काम के लिए बाहर गया था। गांव के कुछ युवकों ने संदीप को ट्यूबवेल पर अज्ञात युवकों के साथ शराब पार्टी करते हुए भी देखा, लेकिन सुबह संदीप खून से लथपथ हालत में स्टेडियम रोड पर मिला और जब तक उसे अस्पताल ले जाया गया उसने दम तोड़ दिया। घटना के बाद से ही परिजन और ग्रामीण आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं, लेकिन अभी तक पुलिस के हाथ खाली हैं, जिसके चलते परिजनों और ग्रामीणों में रोष बढ़ता जा रहा है। Panipat से सचिन शर्मा, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।